जब हम Error Detection के बारे में बात कर रहे हैं और एरर को हम डिटेक्ट करना चाहते हैं रिसीवर पर, तो यहाँ पर देखना बहुत ज़रूरी है कि कौन कौन सी टेक्निक्स हमारे लिए अवेलेबल हैं और हम कौन से ट्रांसमिशन मोड में कौन सी टेक्निक लगा सकते हैं। साथ ही साथ क्योंकि हम पहले से ही जानते हैं कि पैरिटी एक रिडंडेंट बिट प्रोसेस जो कि हम पहले से अपना रहे थे वो अवेलेबल है। उसके साथ अगर हम उसको और कंबाइन करें तो LRC और VRC हैं जो कि Error Detection के लिए अवेलेबल है। और अभी जो हम टेक्निक देखने वाले हैं वो है CRC, जो कि है Cyclic Redundancy Check. अब जब Cyclic Redundancy Check एक टेक्निक है तो इसमें मुख्यतः करना ये है कि हमें एक कोड वर्ड जनरेट करना है। अब ये कोड वर्ड अगर हम जनरेट करना चाहते हैं तो उसके लिए के डेटा बिट्स हैं और साथ ही साथ हमें इसमें n bits जो हैं वो हम लगाएंगे किसकी, रिडंडेंट बिट्स, जो कि पैरिटी बिट्स नहीं होंगी। इन्हें हमें मॉड्यूलो 2 डिवीजन से जनरेट करना है। तो हमारा होल जो प्रोसेस होगा वो इस तरीके से होगा कि हमारे पास यहाँ ट्रांसमीटर है, यहाँ रिसीवर है और दोनों के पास एक डिवीजर है जिससे कि हम डेटा को डिवाइड करते हैं। और ये पहले से ही जान लें कि ये डिवीजर चाहे ट्रांसमीटर हो रिसीवर हो, इन दोनों पे सेम रहेगा। इस तरीके से ये पहले से डिफाइंड रहता है डिवीजर। कई सारे तरीके के डिवीजर होते हैं, उनको हम आगे पॉलिनोमियल फॉर्म में देखेंगे। लेकिन ये जो ट्रांसमीटर है और रिसीवर है इनको नोन होंगे ये डिवीजर, और डेटा चाहे कुछ भी होगा ये डिवीजर सेम रहेंगे। और हम मॉड्यूलो 2 डिवीजन दोनों और इस्तेमाल करेंगे। और दोनों और इस्तेमाल करके करना क्या है, सबसे पहले यहाँ पर एक कोड वर्ड ट्रांसमीटर जनरेट करेगा। उस कोड वर्ड में K plus N total number of bits होंगी, जिसमें से K data bits होंगी और N जो है रिडंडेंट बिट्स होंगी। इन N redundant bits को जनरेट करने के लिए डिवीजर जो होगा उसका साइज होगा n plus 1। या इस तरीके से कहें, अगर एक एग्जाम्पल के फॉर्म में देखें, अगर डिवीजर में 5 बिट्स हैं तो हमें 4 रिडंडेंट बिट्स डेटा में अपेंड करनी है। अगर मान लेते हैं कि अगर डेटा जो हमारा था उसमें 7 बिट्स हैं तो 7 बिट्स आपकी डेटा की हो गई, 4 आपकी रिडंडेंट बिट हो गई, तो टोटल जो आपका कोड वर्ड बन गया वो बन गया 7 + 4 = 11। इस तरीके से ये कोड वर्ड आपको जनरेट करना है जिसमें के डेटा बिट्स होंगी और साथ में लास्ट में आपके पास 4 रिडंडेंट बिट्स होंगी। इस कोड वर्ड को जो कि k plus n है, उस कोड वर्ड को हम जनरेट करेंगे किस मेथड से? हम यूज करेंगे मॉड्यूलो 2 डिवीजन मेथड और डिवाइड करते जाएंगे, डेटा को करते जाएंगे तब तक जब तक कि हमारे पास रिमाइंडर कितना ना बचे, n bits ना बच जाए। जब तक कि हमारे पास रिमाइंडर n bits ना बच जाए तब तक हम डेटा को डिवीजर से डिवाइड करेंगे। आखिरी में उस रिमाइंडर को उस डेटा के साथ ऐड कर देंगे जो कि n bits हैं और इस तरीके से हमारा CRC code word generate हो जाएगा जिसे हम ट्रांसमिट कर देंगे। रिसीवर क्या करेगा? रिसीवर भी सेम प्रोसेस करेगा, क्योंकि डिवीजर यहाँ पर जो ट्रांसमीटर पर डिवीजर था रिसीवर पर भी वही डिवीजर है, दोनों के पास सेम डिवीजर है, प्रोसेस वही है। यहाँ पर भी मॉड्यूलो 2 डिवीजन मेथड यूज करनी है। इस मॉड्यूलो 2 डिवीजन मेथड के थ्रू यहाँ पर क्या करना है, जो भी डेटा आएगा प्लस CRC आएगा, मतलब कि k plus n जो पूरा टोटल कोड वर्ड आएगा उसको डिवाइड किया जाएगा किससे, नॉन डिवीजर से, जो नॉन डिवीजर है उससे डिवाइड किया जाएगा। और अब यहाँ पर रिमाइंडर देखा जाएगा, ये रिमाइंडर देखा जाएगा अगर पूरा रिमाइंडर ऑल जीरोज हैं, अगर ये ऑल जीरोज है, सारे के सारे जीरो हैं, तो इसका मतलब है कि डेटा में कोई एरर नहीं है, ये एरर फ्री है, आप इसे एक्सेप्ट कर सकते हैं, रख सकते हैं, यूज कर सकते हैं। लेकिन अगर ये ऑल जीरोज नहीं है, रिमाइंडर कुछ ना कुछ हो रहे, तो इसका ये मतलब है अगर कुछ भी रिमाइंडर रहेगा तो इसका मतलब वहां पर डेटा में एरर है। तो ये कंप्लीट प्रोसेस है। इस प्रोसेस में जो सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ जानने लायक वो ये है कि हमारे पास जो भी डिविजर रहता है वो एक पॉलिनोमियल के फॉर्म में रहता है और उस पॉलिनोमियल को आपको कन्वर्ट करना पड़ता है डेटा के फॉर्म में। तो पहले एक हाथ कोई पॉलिनोमियल लेके उसका एग्जाम्पल देख लेते हैं। जैसे कि मान लेते हैं हमारे पास एक पॉलिनोमियल है x raised to power 7 + 6 + 3 + 1। अगर ये हमारा एक पॉलिनोमियल है, ये पॉलिनोमियल मैं अभी तो इसे डेटा मान लेती हूँ, फिर डिविजर भी देख लेंगे। ये एक डेटा है। फर्स्ट इस पॉलिनोमियल को, ये पॉलिनोमियल है क्योंकि x के फॉर्म में लिखा हुआ है, इसकी सबसे पहले डिग्री देख लेते हैं, इसकी डिग्री कितनी है, हाईएस्ट पावर कितनी है, 7 है, तो इसकी हाईएस्ट पावर 7 है और इसलिए इसकी डिग्री 7 है। और साथ ही साथ नंबर ऑफ बिट्स इसमें कितनी होंगी, तो इसमें नंबर ऑफ बिट्स 7 + 1 8 होंगी। टोटल नंबर ऑफ बिट्स कितनी हो जाएंगी, 8 हो जाएंगी। अब हम इस डेटा को लिखना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं इसे फिर से लिख रही हूँ ताकि ये कोरिलेट हो सके। Now this is x raised to power 7 is 1, तो 1। फिर x raised to power 6 पे क्योंकि कोई वैल्यू नहीं है 0, x raised to power 6 पर वैल्यू है, x raise to power 5 पर कोई वैल्यू नहीं है तो 0, x raise to power 4 पर कोई वैल्यू नहीं है 0, x cube क्योंकि यहाँ पर अवेलेबल है 1, x square पर कोई वैल्यू अवेलेबल नहीं है इसलिए 0, x पर भी 0 और x raise to power 0 मतलब 1 पे 1। सो ये है आपका पॉलिनोमियल जो कि हमने कन्वर्ट कर दिया है किसमें, डेटा बिट्स में। इसका मतलब जो जो भी अवेलेबल थी उसके हिसाब से आप देख सकते हैं ये 8 बिट डेटा बन गया। इसी तरीके से मान लेते हैं अगर डिवीजर दिया होगा तो उस डिवीजर को हम लिखेंगे x cube plus 1। अगर ये x cube plus 1 एक डिवीजर है तो ये जब डेटा में तब्दील होगा तो क्या बनेगा, x cube के लिए 1, x square क्योंकि एब्सेंट है तो उसके लिए 0, x क्योंकि एब्सेंट है उसके लिए 0 और लास्ट में 1 अवेलेबल है तो 1। सो this is 1 0 0 1। इस तरीके से ये आपका डिवीजर बन जाएगा और ये आपका डेटा जनरेट हो जाएगा। इस डेटा को लेंगे, इस डिवीजर को लेंगे और फिर पूरा मॉड्यूलर 2 टेक्निक अप्लाई करेंगे। लास्ट में रिमाइंडर निकालेंगे और रिमाइंडर निकालने के लिए आपको जो टेक्निक यूज करनी है मॉड्यूलर 2 के साथ एक चीज और करनी है, टोटल नंबर ऑफ वंस, यहाँ पर आपने टोटल बिट को काउंट करना है। यहाँ पे 1 0 0 1 कितनी है, 4 बिट्स है। आपको 3 जीरोस अपेंड करने, कहाँ पे अपेंड करने, इस डेटा के आखिर में। तो ये जो डेटा है ये पूरा कोडवर्ड बाद में फॉर्म होगा, तो उसमें आपको जितनी भी आपकी डिवीजर की बिट्स है उससे एक कम जीरो जो है इसमें लास्ट में अपेंड करना है। मान लेते हैं मैं यहीं पर अपेंड कर देती हूँ तो ये हो जाएगा 0 0 0। ये है आपका पूरा कोड वर्ड जो कि अभी अधूरा बना हुआ है। इसको पूरा बनाने के लिए आपको मॉड्यूलर 2 डिवीजन यूज करना है। इससे इसको डिवाइड करेंगे, हम लेंगे रिमाइंडर, रिमाइंडर को लेके इन जीरोस को रिमाइंडर से रिप्लेस करेंगे और फिर पूरा कोड वर्ड लेके रिसीवर पर सेंड कर देंगे। रिसीवर क्या करेगा, इस पूरे डेटा को लेगा जो कि कोड वर्ड है, उसमें क्या क्या है, डेटा वर्ड्स भी हैं और साथ ही साथ रिडंडेंट बिट्स भी हैं, उन्हें लेगा, सेम डिवीजर लेगा, पूरा डिवाइड करेगा और मॉड्यूलर 2 डिवीजन के थ्रू वहां पर चेक करेगा। अगर रिमाइंडर ऑल जीरो है it means there is no error, और अगर ऑल जीरो नहीं है तो वहां पर क्या होगी, एरर होगी। So this is how the polynomial and the modular 2 is very necessary to understand CRC, that is cyclic redundancy check.